नमस्कार, the express news में आपका स्वागत है। इलाहाबाद के मऊआइमा थाना अंतर्गत बागी गाँव में दो दिन पूर्व हुए पूर्व बीडीसी सदस्य की हत्या के मामले का आज पुलिस ने खुलासा कर दिया है। दो दिन पूर्व पड़ोसी गाँव में पूर्व बीडीसी सदस्य का शव बरामद हुआ था। उसकी गला रेतकर हत्या की गई थी। इसकी सूचना मिलने पर घर में कोहराम मच गया। मां, पत्नी, बच्चे और परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया था। पुलिस ने मामले का खुलासा करते हुए हत्या करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर पुलिस ने उन्हें जेल भेज दिया। बागी गाँव निवासी और पूर्व बीडीसी सदस्य ज्ञानचंद यादव का दो दिन पहले शव पड़ोसी गाँव लोकापुर में बरामद हुआ था। सड़क के किनारे शव मिलने की सूचना पर गाँव में सनसनी फैल गई। पुलिस मौके पर पहुँची और उसके जेब में मिले आधार कार्ड के आधार पर ज्ञानचंद की पहचान की गई। उसकी गला रेत कर हत्या की गई थी और चेहरे को भी बिगाड़ दिया गया था। पुलिस ने घर पहुंचकर परिजनों, आसपास के लोगों और संदिग्धों से पूछताछ के आधार पर मामले की जानकारी जुटानी शुरू की। पूछताछ के दौरान पुलिस को कई अहम सुराग हाथ लगे। उसी के आधार पर गिरफ्तार लोगों से पूछताछ के दौरान इनकी गिरफ्तारी की गई। मृतक के चार बच्चे हैं, जिसमें तीन बेटियाँ और एक छोटा बेटा भी है। मृतक की पत्नी भी गर्भवती है। पिता की मौत पंद्रह वर्ष पहले हो गई थी और विधवा माँ, पत्नी और चार बच्चों का वो अकेला ही सहारा था। उसे आर्थिक मदद दिलाने के लिए लेखपाल ने रिपोर्ट बनाकर एसडीएम को भेजी है। स्थानीय लोगों की मदद से आर्थिक सहायता दिलाने का प्रयास किया जा रहा है।
माँ के भी है बच्चों के भी है।
हत्या के संदर्भ में पुलिस का कहना है कि मृतक का पड़ोसी गाँव लोकापुर निवासी दूधनाथ यादव से डेढ़ बीघा जमीन का विवाद था। मामला कोर्ट में विचाराधीन था। कोर्ट में अपनी संभावित हार को देखते हुए दूधनाथ यादव ने पचास हजार रुपए में राकेश कुमार निवासी बागी को तैयार किया और दोनों ने मिलकर इस घटना को अंजाम दिया। पुलिस के मुताबिक आखिरी वक्त में ज्ञानचंद यादव ने कई बार अपने जान बख्शने की गुहार लगाई, लेकिन दोनों हत्यारों का दिल नहीं पसीजा।